हेलो students, अपना Gurukul YouTube Channel पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। डियर students, मेरा नाम है लोकेंद्र सिंह राजावत और आज हम देखने वाले हैं हमारी standard book R S Agarwal के सॉल्यूशंस का एक्सरसाइज वन बी का क्वेश्चन नंबर टू। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर टू है represent each of the following numbers on the number line. In numbers को हमारे को क्या करना है, नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करते हैं करना है। तो हम देखते हैं कि देखो पहले वाले नंबर को कैसे रिप्रेजेंट किया जाएगा। तो सबसे पहले तो वो सेक्शन फाइंड करना पड़ेगा जिस जिस सेक्शन में क्या करेगा ये नंबर लाई करेगा। तो minus one upon three, minus one upon three क्या होगा, तो देखो जीरो से तो छोटा होगा और यहाँ अगर माइनस यहाँ थ्री अपॉन थ्री होता तो माइनस वन आ जाता, तो वो माइनस का वन यहाँ होता, लेकिन ये वन अपॉन थ्री है यानी कि ये क्या होगा माइनस वन से तो बड़ा है और जीरो से छोटा है। तो हमें क्या करना है, डिनोमिनेटर में तीन सेक्शंस है तो इस पूरे पार्ट के क्या कर लो, तीन सेक्शंस बना लो। इसको क्या लिखा जा सकता है जीरो अपॉन थ्री, यहाँ हो जाएगा माइनस वन अपॉन थ्री, यहाँ हो जाएगा माइनस टू अपॉन थ्री और माइनस वन को क्या लिखा जा सकता है माइनस थ्री अपॉन थ्री लिखा जा सकता है। तो हमें क्या रिप्रेजेंट करना है माइनस वन अपॉन थ्री, तो माइनस वन अपॉन थ्री कहाँ होगा, यहाँ होगा। I hope आप लोगों को ये चीज समझ में आ गई होगी। माइनस थ्री अपॉन फोर, तो ये भी क्या करेगा, अगर ये फोर अपॉन फोर होता तो माइनस वन हो जाता, लेकिन ये क्या होगा थ्री अपॉन फोर है तो ये क्या होगा माइनस वन और जीरो के बीच में लाई करेगा। नीचे डिनोमिनेटर में फोर है तो इसके फोर सेक्शंस कर लेते हैं हम लोग। इसको जीरो पॉइंट फोर बोल सकते हैं, इसको माइनस वन अपॉन फोर, इसको minus two upon four, minus three upon four और माइनस वन को क्या बोला जा सकता है माइनस फोर अपॉन फोर बोला जा सकता है। हमें क्या रिप्रेजेंट करना था माइनस थ्री अपॉन फोर, तो वो कहाँ होगा यहाँ होगा। I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। अब अगला है one and three by one one and two by three, तो ये माइनस वन से तो क्या होगा छोटा होगा, नेगेटिव में है इसलिए माइनस वन से छोटा होगा, लेकिन समथिंग कुछ है ये पूरा कंप्लीट नहीं हुआ यानी माइनस टू से बड़ा होगा। मतलब ये कहाँ लाई करेगा, यहाँ कहीं जीरो है, यहाँ कहीं माइनस वन है, यहाँ कहीं माइनस टू है, तो ये इसके बीच में लाई करेगा। क्यों? क्योंकि वन प्लस कुछ है। अगर नेगेटिव को भूल दिया भूल अगर नेगेटिव को हम इग्नोर कर दें थोड़े टाइम के लिए तो क्या होगा, ये वन और टू के बीच में आ रहा है तो यहाँ नेगेटिव लगा दो तो माइनस वन और माइनस टू के बीच में आएगा। तो अब क्या करना है, इसको पहले कन्वर्ट कर लेते हैं हम लोग। थ्री वन जा थ्री और फोर, थ्री और टू कितना होगा फाइव बाई थ्री माइनस का। तो अब क्या किया जाएगा, इसको क्या लिखा जा सकता है माइनस थ्री अपॉन थ्री, क्योंकि थ्री थ्री जा कितना मतलब थ्री वन जा थ्री हो जाएगा। और इसको क्या लिखा जा सकता है माइनस सिक्स अपॉन थ्री, क्योंकि सिक्स के अंदर थ्री से डिवाइड करेंगे तो टू टाइम होगा। फिर यहाँ क्या करना है, इसके तीन सेक्शंस करने, तो ये section minus four upon three बनेगा या माइनस फाइव अपॉन थ्री बनेगा, और ये कितना है माइनस सिक्स अपॉन थ्री है ही। तो हमें ये क्या मिलेगा माइनस का फाइव अपॉन थ्री। I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। सिमिलर ऐसा ही क्वेश्चन ये है माइनस थ्री और समथिंग कुछ है, तो ये कहाँ किसके बीच में लाई करेगा, यहाँ कहीं माइनस थ्री है और ये कहीं माइनस फोर है, तो माइनस थ्री और माइनस फोर के बीच में लाई करेगा। आगे के नंबर्स मैं नहीं लिख रहा हूँ, आप लोग चाहो तो लिख सकते हो। तो अब हमें क्या करना है, इसको पहले तो कन्वर्ट कर लेते हैं। सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन प्लस वन कितना होगा ट्वेंटी सेवन, माइनस का ट्वेंटी सेवन बाई वो सॉरी सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन प्लस वन कितना होगा ट्वेंटी टू बाई सेवन हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा, तो इस थ्री को क्या लिखा जा सकता है, सबसे पहले तो इसको लिखा जा सकता है minus twenty one by seven, क्योंकि कितना आएगा डिवाइड करने पे सेवन से थ्री टाइम होगा। फिर यहाँ क्या इसके सेवन सेक्शंस करने हैं हमारे को, one two three four five six और ये सेवन सेक्शन हो गए। इसको क्या बोलेंगे minus twenty two upon seven, ये minus twenty three upon seven होगा, ये minus twenty four upon seven, minus twenty five upon seven, minus twenty six upon seven, minus twenty seven upon seven, और इसको क्या बोला जा सकता है minus twenty eight upon seven, क्योंकि सेवन से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा माइनस का फोर आएगा। I hope आप लोगों के ये चीज समझ में आ गई होगी। हमें minus twenty two upon seven को डिनोट करना था तो वो कहाँ होगा, ये होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट, ये माइनस फोर और समथिंग है, यानी माइनस फोर और माइनस फाइव के बीच में लाई करेगा। तो यहाँ बना देता हूँ, यहाँ माइनस फोर होगा कहीं, यहाँ कहीं माइनस फाइव होगा। इसको कन्वर्ट भी कर लेते हैं हम लोग। फाइव फोर जा ट्वेंटी प्लस थ्री कितना हो गया twenty three by five minus का। इसको क्या बोला जा सकता है माइनस ट्वेंटी बाई फोर बोला जा सकता है, क्योंकि फोर से डिवाइड करेंगे, sorry minus twenty by five बोला जा सकता है, क्योंकि फाइव से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी को तो माइनस का फोर आएगा। फिर यहाँ इसको क्या बोला जा सकता है minus twenty five by five बोला जा सकता है। तो यहाँ बीच में क्या होगा, टोटल पांच सेक्शन करने हैं डिनोमिनेटर के बराबर। तो यहाँ क्या होगा एक दो तीन चार पांच सेक्शन बना लिए। तो यहाँ क्या होगा minus twenty one upon five, minus twenty two upon five, minus twenty three upon five, minus twenty four upon five, और यहाँ कितना है माइनस ट्वेंटी फाइव अपॉन five है। तो हमें minus twenty three upon five को डिनोट करना था, तो वो कहाँ होगा, यहाँ होगा। I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। एक बार पहले हम इसको देख लेते हैं माइनस थ्री को। तो माइनस थ्री को तो हम डायरेक्टली डिनोट कर सकते हैं zero minus one minus two minus three और माइनस फोर। तो माइनस थ्री कहाँ होगा, यहाँ हमारा माइनस थ्री डिनोट हो जाएगा। I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। अब इसको देखते हैं, पहले इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। कितना होगा सिक्स टू जा ट्वेल्व प्लस सेवन twelve plus five कितना हो गया सेवनटीन, माइनस का सेवनटीन बाई सिक्स। तो अब इसको क्या करना है, पहले बात तो ये देखो कि कौन से सेक्शन में लाई करेगा, टू प्लस समथिंग है और नेगेटिव में है, इसलिए माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में लाई करेगा। नीचे डिनोमिनेटर में कितना है सिक्स है, तो इसके सिक्स सेक्शन करने पड़ेंगे। इसको हम क्या बोल सकते हैं माइनस ट्वेल्व अपॉन सिक्स बोल सकते हैं, इसको माइनस एटीन अपॉन सिक्स बोला जा सकता है, क्योंकि एटीन में सिक्स से डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम होगा थ्री टाइम होगा, और माइनस है तो माइनस थ्री हो गया, और ट्वेल्व में सिक्स से डिवाइड करेंगे तो टू टाइम होगा, माइनस है तो माइनस का टू हो गया। अब छह पार्ट करने इसके one two three four five six part हो गए, तो ये कितना होगा minus thirteen upon six, minus fourteen upon six, minus fifteen upon six, minus sixteen upon six, और ये हो जाएगा माइनस सेवनटीन अपॉन सिक्स।
और हमारे को क्या डिनोट करना था, minus seventeen upon six denote करना था, तो ये क्या हो जाएगा minus seventeen upon six. I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। लास्ट क्वेश्चन है वो देखते हैं। तो टू प्लस समथिंग कुछ दे रखा है और नेगेटिव में है, इसलिए ये क्या होगा माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में लाई करेगा। तो यहाँ माइनस थ्री है कहीं और यहाँ माइनस टू है, तो माइनस टू इसको कन्वर्ट कर लेते हैं पहले। तो एट टू जा कितना होगा, सिक्सटीन प्लस सेवन कितना हो गया minus twenty three divide by eight हो गया। तो अब इसको क्या लिखा जा सकता है, माइनस सिक्सटीन बाई एट लिखा जा सकता है, क्योंकि देखो डिवाइड करोगे तो माइनस टू आएगा, नीचे एट क्यों लिख रहा हूँ क्योंकि यहाँ डिनोमिनेटर में एट है। इसको क्या लिखा जा सकता है, minus twenty four by eight लिखा जा सकता है। अब एट सेक्शन करने, one two three four five six seven eight section हो गए। तो यहाँ क्या बनेगा minus seventeen upon eight, minus eighteen upon eight, minus nineteen upon eight, minus twenty upon eight, minus twenty one upon eight, minus twenty two upon eight, minus twenty three upon eight और minus twenty four upon eight. Twenty four को एट से डिवाइड करोगे माइनस थ्री आता है, यहाँ पे माइनस थ्री दिया हुआ था। तो हमें किसको डिनोट करना था, twenty three minus twenty three upon eight को, तो वो कहाँ डिनोट होगा, यहाँ होगा। I hope आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा, इसे आप नोट कर लीजिए। इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर खत्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री को देखने वाले हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तब तक के लिए thank you.